Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So आज की वीडियो में हम एक और इम्पोर्टेंट judgement को डिस्कस करने जा रहे हैं एंड इसका नाम है Vijay Singh versus state of UP. So ये इस judgement में क्या-क्या चीज़ों को कवर किया गया है बाय द कोर्ट। तो सबसे पहले वो है कि burden of proof and onus of proof में फ़र्क क्या है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए what is the difference between both of these. So अगर हम बात करें बर्डन ऑफ प्रूफ की, तो ये हमेशा होता है बी ओ पी प्रोसिक्यूशन पे, ठीक है। तो उसने प्रूफ करना होता है कि हाँ, जो ये जो सारे इसेंशियल्स हैं किसी भी पर्टिकुलर ऑफेंस के वो फुलफिल हो रहे हैं। अगर हम बात करें ऑनस की, तो वो जो है शिफ्ट होता रहता है, ठीक है। जैसे कि अगर आप ऐसा कोई पॉइंट कोर्ट के सामने रख दो जिससे जो है अगर अगली पार्टी, दूसरी पार्टी जो है वो रिप्लाई ना करे तो उन पर जो है लॉस हो, उनको लॉस हो उस रिप्लाई ना करने का, ठीक है। तो ऑनस जो है इस टाइम पे दूसरी पार्टी पे शिफ्ट हो गया है कि हाँ उन्होंने जो है सफिशिएंट रिप्लाई करना है टू दी कोर्ट। सो ये दो चीज़ें हैं, I hope आपको जो है समझ आ चुकी होंगी। तो प्ली ऑफ अलीबी तीसरी चीज़ की बात करेंगे हम इस judgement में, जिसका मतलब है एल्सवेयर, ठीक है। लैटिन टर्म है प्ली ऑफ अलीबी। तो भाई अगर आप पे कोई भी चार्जेस, अ, लगा दे कि आप जो है आपने कलकत्ता में किसी का मर्डर किया है किसी फलानी डेट पे, ठीक है, तो आप अगर प्रूफ कर दो कि हाँ मैं उस डेट पे लुधियाना में था, तो इससे जो है आप बच जाएंगे, ठीक है। तो प्ली ऑफ अलीबी की जो है कुछ इसेंशियल्स जो है वो बताए गए हैं इस केस में। So without any delay let's start from the today's video. So law points क्या है? सबसे पहला बात जो कही गई है कोर्ट के द्वारा वो है कि प्ली ऑफ अलीबी में बर्डन ऑफ प्रूफ जो होता है वो एक्यूज पे ही होता है, ठीक है। तो plea that the case under the exception, अब ये एक्सेप्शन कौन सी बात कही गई है? आईपीसी की। एक्चुअली मैं इस, अ, judgement की पीडीएफ जो है एक्चुअली मैंने शॉर्ट, शॉर्ट वर्ड्स इसीलिए लिखे हैं, शॉर्ट शॉर्ट पॉइंट्स इसीलिए लिखे हैं ताकि कि जल्दी जो वीडियो कवर हो जाए, आपका भी टाइम बचे, ठीक है। तो आप इसको अपनी लैंग्वेज में इलेबोरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अब भाई प्ली ऑफ अलीबी, अगर आपने कोई भी एक्सेप्शन का सहारा लेना है जो भी मेंशन है अंडर दी आईपीसी, तो उस केस में क्या होगा, कैसे आप प्रूफ कर सकते हैं कि हाँ ये जो केस है that particular case falls under the exception mentioned under the IPC, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहला या तो आपके पास चॉइस है कि डायरेक्ट एविडेंस पेश करो, या फिर आप ऐसे सर, अ, सर्कमस्टांसेस को सजेस्ट कर दो इन द क्रॉस एग्जामिनेशन या फिर चीफ एग्जामिनेशन में, जिससे जो है रीजनेबल डाउट आ जाए कोर्ट के माइंड में, ठीक है। पर इनिशियल बर्डन ऑफ प्रूफ जो हमने पहले बात की वो हमेशा प्रोसिक्यूशन पे ही रहेगा, ठीक है। अगर आप कोई भी प्राइवेट डिफेंस की या फिर सेल्फ डिफेंस की प्ली ले रहे हो तो वो कवर होगी under section 105 of the Indian evidence act, जो कि ऑनरियस वन नहीं है, मतलब कि burden of proof is on the prosecution. ठीक है, जो बंदा कह रहा है कि हाँ मैं उस टाइम पे कहीं और था, उसे ही प्रूफ करना होगा कि हाँ वाकई में उस टाइम पे मैं कहीं और था, जैसे कि हमने लुधियाना की बात की थी पिछली एग्जाम्पल में। फैक्ट्स देखते हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या नाम है डिसीज्ड, एक्यूज्ड और इंजर्ड पर्सन के। ठीक है, डिसीज जो है उनका नाम है वरिंदर सिंह एंड मोहिंदर सिंह। एक्यूज्ड जो हैं चिरकुट सिंह और साथ के साथ उसके साथ थर्टीन एक्यूज्ड और भी हैं। ठीक है, अकम्प्लिस कह सकते हैं हम। इंजर्ड कौन है अब? उमाशंकर, कैलाश और विजय नारायण, ये जो है तीन पर्सन इंजर्ड हैं। ठीक है, इंसिडेंट जो है मई 1981 को हुआ, जबकि डिस्टर्बेंस जो है इनमें इन तीनों बंद, इन सभी बंदों में 1972 में से ही पनप रही थी। ठीक है, deceased and injured on pumping set but accused in खंडर। खंडर जो है पंपिंग सेट के थोड़ा सा नज़दीक ही एक पर्टिकुलर बिल्डिंग जो होती है खेतों में, आपने देखा ही होगा, वो थी। एक्यूज्ड वहाँ पर छिपे हुए थे, जबकि डिसीज्ड और जो इंजर्ड पर्सन है वो पंपिंग सेट पे मतलब मोटर पे बैठे हुए थे। ठीक है, attack with the lathis on the injured one but deceased with the gun shot. अब मैंने यहाँ पर क्या लिखने की कोशिश की है कि उन पर जो किया अटैक एक्यूज्ड पर्सन्स ने, अब जो इंजर्ड हुए हैं पर्सन उन, उन पे लाठियाँ चलाई गई, जिनकी डेथ हुई है डिसीज्ड पर्सन, आप चेक कर सकते हैं ये दो बंदे, इन पर जो है गन से शॉट मारे गए। ठीक है, तो जिससे, जिस कारण जो है सर्कमस्टांशियल एविडेंस पे ये सारा केस डिपेंड था। ठीक है, ट्रायल कोर्ट ने क्या किया, लाइफ इंप्रिजनमेंट दे दी सभी एक्यूज्ड को। तो हाँ, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने क्या किया कि चिरकुट सिंह जो है उसको विजय नारायण को जो भी इंजरी हुई है उसके लिए 304 में, तीन, सो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने क्या किया, विजय नारायण को जितनी भी इंजरी हुई थी उसके लिए चिरकुट सिंह को दोषी माना अंडर सेक्शन 304, और जो बाकी के एक्यूज थे, ठीक है, जो बाकी बचे उनको दोषी माना फॉर the Uma, Uma Shankar and Kailash. ठीक है, तो इसीलिए ये जो है अपील जो इन्होंने डाली थी वो पार्टली अलाउ कर दी गई और पार्टली सेटिसाइड कर दी गई। ठीक है, अपील टू सुप्रीम कोर्ट, अब इन्होंने कहा कि नहीं हमारी पनिशमेंट और कम करो। सुप्रीम कोर्ट में गए तो इश्यूज अराइज हुए। सबसे पहला issue, whether Chirkut Singh take defence of private defence और नॉट। उसने कहा था कि भाई इन्होंने पहले मेरे, uh, मेरे पे जो है अटैक किया था, मैंने सिर्फ अपनी रक्षा करने के लिए इन पर फिर से अटैक किया था। ठीक है, क्या वो ये डिफेंस ले सकता है कि नहीं? तो आगे हम देखते हैं।
सेकंड इशू जो है वो ये बनता है कि whether section 105 applied or not Indian evidence act का, ठीक है। कंटेंशंस हम देखें, वही कंटेंशंस जो आपको फैक्ट से पता चलती हैं कि सर्कमस्टांशियल एविडेंस पे बेस्ड है ये सारा केस, मेडिकल रिपोर्ट भी दी गई, ठीक है, स्टेट की ये जो कंटेंशंस हैं, साथ के साथ ये जो है सारा दिन, ये जो इंसिडेंट है सारा दिन में हुआ था और आई विटनेस भी बहुत सारे मौजूद थे उस टाइम पे, ठीक है। पर एक्यूज्ड पर्सन जो कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि भाई इंग्रेडिएंट नहीं फुलफिल हो रहे ऑफेंस के, ठीक है, साथ के साथ हम इनोसेंट हैं और वो सेल्फ डिफेंस की प्ली भी ले रहे हैं, ठीक है। कुछ जो एक्यूज थे वो कह रहे थे कि हाँ भी मैं तो उस टाइम पे वहाँ पर था ही नहीं, मैं तो कहीं और था। तो अब हम देखते हैं ऑब्जर्वेशन क्या है। ऑब्जर्वेशन ये है कि सबसे पहले कोर्ट ने बताया कि क्या क्या एक्यूज्ड के पास ऑप्शंस हैं for the plea of alibi. सबसे पहला वही सेम बात जो हमने डिस्कस की थी लॉ पॉइंट में कि एक्यूज जो है या तो डायरेक्ट एविडेंस पेश कर दे या फिर rely on prosecution, prosecution case itself खुद ही मान जाए कि हाँ ये जो मैंने ये कह रहे हैं वो बिल्कुल सही है, या फिर वो ऐसे सर्कमस्टांसेस या फिर ऐसे आंसर्स जो हैं वो दे अपनी चीफ या फिर क्रॉस एग्जामिनेशन में कि पॉसिबिलिटी अराइज हो कोर्ट के माइंड में कि हाँ यहाँ पर कोई ना कोई डाउट है, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने सीधा लिखा भी है कि कोर्ट को ये लगे कि presumption against the non existence of the accused या फिर reasonable doubt arise and benefit shall be given to the accused, ठीक है। तो accused taking plea of self defence, अब भाई अगर किसी भी एक्यूज ने सेल्फ डिफेंस की प्ली ली है तो उसके लिए क्या ऑप्शंस हैं। Onus under section 105 on the accused to establish his plea of private defense is not the onerous as the burden which lies on the prosecution to establish every ingredient of the offense with which accused is charged beyond the reasonable doubt, ठीक है। उन्होंने आगे कहा है कि प्रूफ जो है beyond the reasonable doubt doesn't mean the proof beyond the shadow of the doubt, ठीक है। तो इसके साथ उन्होंने डिसीजन दिया कि 10 साल की इम्प्रिजनमेंट होगी एक्यूज्ड को अंडर सेक्शन 304 साथ के साथ 34 ऑफ द आईपीसी। तो आई होप आपको जो है समझ आ गई होगी जजमेंट, कुछ भी मुश्किल नहीं है। आपको अगर नहीं समझ लगी तो फिर से आप प्ले कर सकते हैं हमारी वीडियो को, बहुत ईजी है। So thank you for watching this video.